दोस्तों, सबसे पहले सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल दबाएं और सबसे पहले वाली ऑप्शन ऑल करें, जिससे हमारी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाएगी।
जय श्री राम भक्तों। दोस्तों, जो वीडियो में हमने प्रश्न पूछा था कि जामवंत जी और भगवान श्री कृष्ण जी में कितने दिन तक युद्ध चला, तो उसका उत्तर है 27 दिन तक। चलिए आज की कथा श्रवण करते हैं। आज की कथा है, व्यक्ति को गृहस्थ बनना चाहिए या संन्यासी। आइए कथा श्रवण करें। एक बार कबीरदास जी के पास एक जिज्ञासु आया और पूछने लगा, महात्मा जी, मुझे गृहस्थ बनना चाहिए या संन्यासी? कृपया कर मुझे राह दिखाएं। कबीरदास जी बोले, जो भी बनो आदर्श बनो। जिज्ञासु के पल्ले बात नहीं पड़ी। उसे समझाने के लिए संत कबीर जी ने दो घटनाएं दिखाई। दोपहर का समय था। उन्होंने पत्नी को बुलाया और कहा, दीपक जलाकर दो, उसके प्रकाश में मुझे अच्छे कपड़े बुनने हैं। पत्नी ने बिना कोई तर्क किए दीपक जला दिए और चली गई। कबीरदास जी ने कहा, गृहस्थ बनना तो आपस में पति पत्नी में ऐसा विश्वास बनाना कि दूसरे की इच्छा ही अपनी इच्छा हो, यह कर सकते हो तो गृहस्थ बनो। कबीरदास जी जिज्ञासु को लेकर एक पहाड़ी पर गए। वहां एक बुजुर्ग संत रहते थे। दोनों ने उन्हें प्रणाम किया और बैठ गए। कबीरदास जी ने पूछा, बाबा आपकी आयु कितनी है? बाबा ने कहा, अस्सी साल। इधर उधर की चर्चा होने लगी। तभी बीच में फिर से कबीरदास जी ने पूछा, बाबा आपकी आयु? उन्होंने फिर से कहा, अस्सी साल। थोड़ी थोड़ी देर में कबीरदास जी उनसे उम्र पूछते रहे और वह धैर्य के साथ उत्तर देते रहे। कबीरदास जी फिर जिज्ञासु को लेकर पहाड़ी से उतर आए। नीचे आकर जोर की आवाज लगाई, बाबा थोड़ा नीचे आ सकते हैं, कुछ पूछना रह गया था। वृद्ध बाबा पहाड़ी से नीचे उतर कर आए। कबीरदास जी ने कहा, आपकी आयु एक बार और पूछनी थी। बाबा ने मुस्कुराकर कहा, अस्सी साल, और वापस चले गए। जिज्ञासु तो आश्चर्य में था, वृद्ध को बेवजह पहाड़ी से उतारकर फिजूल का सवाल क्यों? कबीरदास जी बोले, जिज्ञासु भाई, यदि संत बनना हो तो इसी तरह क्षमाशील और धैर्यवान बनना। जीवन में यह महत्वपूर्ण नहीं कि हम क्या-क्या बनना चाहते हैं, महत्वपूर्ण यह है कि हम उसके लिए क्या-क्या त्याग करना चाहते हैं। हम सफल लोगों की सफलता देखकर बातें करते हैं, कभी ये नहीं सोचते कि उस सफलता के बीच उन्होंने कई ऐसी चीजें गंवाई हैं जिसके बारे में कल्पना करके आपके रोएं कांप उठें। दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी? अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।